नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke. मिथुन राशि वालों, आने वाले 7 साल, साल 2024 से 2030 तक क्या कुछ बड़ा बदलाव होने वाला है आपके जीवन में? ये 7 साल क्या प्रभाव डालेंगे आपका करियर, आपका व्यापार, आपके वैवाहिक जीवन, आपकी लव लाइफ, आप विद्यार्थियों के लिए ये 7 साल क्या कुछ बड़ा बदलाव लाएगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो मिथुन वालों के लिए सबसे पहले तो उनका जो स्वामी है वो बुधदेव है और बुध ग्रह को ज्योतिष में बुद्धि का, वाणी का, व्यापार का, छोटे भाई बहन का और अर्थव्यवस्था का कारक माना जाता है। बुध जो हैं लगभग एक महीने में राशि परिवर्तन करते हैं, एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करते हैं और इसका असर सभी पर पड़ता है। जो न्यायप्रिय देव शनिदेव हैं, 30 महीने में राशि परिवर्तन करते हैं, यानी 2.5 साल में। और सुख समृद्धि धन देने वाले, उन्नति देने वाले, सुखों को देने वाले जो देवगुरु बृहस्पति हैं, 13 महीने में राशि परिवर्तन करते हैं। और जो राहु केतु हैं, जैसे कि 30 अक्टूबर को राशि परिवर्तन करने वाले हैं, और वो राहु केतु का जो राशि परिवर्तन है वो 1.5 साल में होता है। तो आने वाले 7 साल कैसे रहेंगे, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं। देखिए, वैदिक ज्योतिष के अनुसार बुद्धि व्यापार के दाता जो बुध ग्रह हैं, शनिदेव के साथ इनकी मित्रता का भाव है। और दूसरी बात, मिथुन राशि पर वर्तमान में ना तो शनि की ढैया चल रही है, ना शनि की साढ़े साती। पूरी तरह से आप आज़ाद हैं। और साथ ही शनिदेव आपकी गोचर कुंडली में, याद रखिए गोचर कुंडली में भाग्य स्थान पे हैं। तो आपके लिए 2024-25 भाग्य भाव जो भाग्य स्थान पर शनिदेव स्थित हैं, तो जिसको हम धर्म का भाव, यात्रा का भाव, विदेश भाव भी कहते हैं, और यहाँ पे रहेंगे तो सही मायने में अब किस्मत का साथ मिलेगा। जो करेंगे, क्योंकि शनिदेव कर्म फलदाता है, तो कर्मों का फल आपको जरूर मिलेगा। और भाग्य के द्वारा धन संचय, धन प्राप्ति होगी, बैंक बैलेंस बढ़ेंगे। खासकर अगर आप विदेश यात्रा करना चाहते हैं, लंबी दूरी की यात्रा, आप दूसरे स्टेट भी जा सकते हैं, तो आपके लिए ये समय उत्तम है, सर्वोत्तम है। इस दौरान प्रॉपर्टी, संपत्ति, भूमि खरीदने की प्रबल संभावना भी बनेगी।
घर परिवार में सबके साथ आपके रिश्ते बढ़िया होंगे। लेकिन जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ये वक्त बहुत शानदार है। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप उच्च शिक्षा के लिए कहीं बाहर जाना चाहते हैं, आपको एग्जाम दिए हैं, यकीन मानिए ये वक्त आपका है। जम के मेहनत कीजिए, क्योंकि कंपटीशन का युग है, बहुत सारे लोग हैं, आपको मेहनत तो करना होगा। मेहनत से सफलता है, कर्म का फल मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर ग्रहों की चाल अगर 90% आपका साथ देंगे तो 10% आपको भी मेहनत करना है। कहने का तात्पर्य मेहनत से सफलता होगी और शानदार वक्त है, ये वक्त का फ़ायदा आपको उठाना ही चाहिए। विशेषकर सबसे ज़्यादा शुभ साल वर्ष शुभ रहने वाला है। देखिए, साल 2025 के जुलाई, जून जुलाई से आपके लिए और ज़्यादा अच्छा वक्त आने वाला है। यानी ये जो समय चल रहा है 24 के बाद वो तो अच्छा है, लेकिन 2025 आधे समय के बाद जून जुलाई से और बेहतर वक्त आएगा। क्योंकि अगर आप जॉब करते हैं तो नौकरी में जिम्मेदारी मिलेगी और प्रमोशन भी होगा। अगर आप बेहतर तरीके से कार्य करते हैं आपके तनख्वाह बढ़ सकते हैं। जो व्यापारी भाई हैं व्यापार का विस्तार करेंगे, हो सकता है आपके ब्रांच बहुत सारे हो जाएं व्यापार के। दूसरी तरफ 2026 और 2027 ये जो दो साल हैं और 2025 के आधे साल यानी ढाई साल, शनिदेव की सप्तम दृष्टि आपके सप्तम स्थान पर है, तो जीवन साथी का हर कदम पर सपोर्ट मिलेगा। जीवन साथी को उनके कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, उनको तरक्की मिलेगी। अगर आप पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं तो भी बड़ी सफलता मिलने के योग बनेंगे। खासकर जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि विवाह होने की संभावना बढ़ी हुई रहेगी, यानी विवाह होना पक्का है 2025 से 27 तक। और साथ ही करियर व्यापार में मील का पत्थर साबित होगा ये ढाई साल। जम के मेहनत कीजिएगा। और इस समय शेयर मार्केट, लॉटरी, जुआ, सट्टा से भी लाभ होगा, लेकिन राशिफल देख कर ही लीजिएगा इन चीज़ों का टिकट, क्योंकि किस दिन लॉस है किस दिन लाभ है ये तो आपको देखना होगा, क्योंकि मून साइन चंद्रमा से तो देखना ही होगा, सीधी तरह से वो प्रभाव डालते हैं। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त रहेगा। आने वाला जो वक्त है 2027 तक वो और ज़्यादा बेहतर है। एक अच्छी जॉब, खासकर विदेश में जॉब करना, बड़ी सफलता हो, प्राप्त होना, अपनों का सपोर्ट से और ज़्यादा कामयाब होना, और लव लाइफ की बात की जाए तो अच्छा रहेगा। लेकिन जो विद्यार्थी हैं इन चीज़ों में पढ़कर आपको समय नहीं नष्ट करना, पढ़ाई करना है। अब देखिए, लेकिन इसके बाद थोड़ा सा कष्ट भी होगा। कब? देखिए 2028 29, 30 थोड़ा सा कष्ट देगा, खासकर रिश्तों के मामलों में परेशानी हो सकती है। याद रखिए, रिश्तों के मामलों में अपने ही धोखा देंगे, जिन पर आप ट्रस्ट करेंगे वही पीठ में छुरा भोंकेंगे। इसका आपको ख्याल रखना है, क्योंकि शनिदेव नीच अवस्था में रहेंगे तो हो सकता है आप पहले से आपके स्वास्थ्य में कोई समस्या है तो पुराना बीमारी भी उभर आए, दवाइयों पर खर्चा बढ़ जाए, चोट चपेट दुर्घटना जैसी चीज़ों से बचना होगा। यानी 28, 29, 30 जब नीच, नीच अवस्था में शनिदेव होंगे तब थोड़ा सा आपको संभल के रहना है। उसमें क्या संभलना है ये भी हम आपको अगले वीडियो में उपाय भी बताएंगे और विस्तार से बताएंगे। लेकिन देखिए, आपको 28, 29, 30 यानी कि 30, हालांकि 2030 के आधे साल तक ही आपको ओम संग शनिश्चराय नमः इस मंत्र का उन, उन समयों में खूब जप करना चाहिए। और साथ ही आप उनके संबंधी दान भी कर सकते हैं, जैसे काला तिल है, काली उड़द है, छाता है, जूता है, कंबल है। अभी नहीं, अभी सब कुछ बेहतर है, आप 28 के बाद कीजिएगा। अब देखिए, आपके राशि के स्वामी बुध हैं, बुध बुद्धि के कारक हैं, तो बुद्धि से सफलता है, इसलिए बुध को भी बेहतर करना है। लाइफ टाइम ओम बुम बुधाय नमः का जप करें या फिर भगवान श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करें। ये आपको करना ही चाहिए, क्योंकि जब आप अपने शरीर को, अपने आत्मा को बल देते हैं, मजबूत कर लेते हैं, तो ग्रह भी नकारात्मक प्रभाव नहीं डालते। तो पहले हम जान लेते हैं साल 2024 में क्या कुछ बड़ा होने वाला है। देखिए, 30 अप्रैल 2024 तक देवगुरु बृहस्पति आपके 11वें भाव में, तो जीवन आपका बहुत ही खूबसूरत तरीके से स्मूथली चलेगा। हालांकि नए साल की शुरुआत बहुत ही खूबसूरत रहेगी, मान सम्मान, पदोन्नति, सपने साकार होने के योग बनेंगे, इनकम बढ़ेगा, सरकारी विभाग से जुड़ा कार्यों में सफलता तो है ही, सरकारी नौकरी की प्राप्ति भी होंगे। जो विद्यार्थी हैं उच्च शिक्षा के अवसर मिलेंगे। अगर आप विदेश जाकर सेटल होना चाहते हैं तो भी 2024 आपके सपनों को साकार करने वाला साल है। जो कारोबारी भाई हैं, जहां हाथ डालेंगे वहीं से बरकत है, लेकिन मेहनत करना होगा। किसी बड़े निवेश में पैसा लगाने से फायदा मिलेगा, सोच समझ कर लगाइएगा। यानी कि पूरे वर्ष शनिदेव नवम भाव में और भाग्य को चमकाने में मदद भी करेंगे। विदेश से यात्राएं, विदेशी कारोबार से धन लाभ। जो विद्यार्थी हैं उच्च शिक्षा की प्राप्ति भी आसानी से होगी और राहु के दसम भाव में रहने से आपकी जो जॉब की स्थिति है उसमें थोड़ा बदलाव होगा। हालांकि जो व्यापारी भाई हैं, बड़ा आर्थिक लाभ तो होगा, आपका रुतबा बढ़ेगा और लव लाइफ में बहुत खूबसूरत रहेगा ये साल, क्योंकि इश्क में डूबे हुए तो महसूस हो करेंगे, हो सकता है लव मैरिज भी आप करना चाहें, क्योंकि आप एक दूसरे को अच्छी तरह से समझेंगे और फिर आप चाहेंगे एक दूसरे के साथ समय बिताया जाए।
तो शुरुआत के जो छः महीने हैं 2024 के, वो सर्वोत्तम है और उसके बाद यानी कि जून के बाद थोड़ा सा धन के मामलों में सतर्क रहिएगा, बेवजह का खर्च वगैरह करने से बचना है आपको और जो भी निर्णय लें खुद से लें, लोगों पर भरोसा ज़्यादा ना करें। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।